हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं पेपर फर्स्ट Preliminary Test, जो कि Screening Test होगा आपका एनएफसी के लिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये NPCIL का ऑफिशियल पेपर है जो कि आपको एनएफसी में काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगा, ठीक है। क्योंकि जो भी सिलेबस है NPCIL का हो गया, एनएफसी का हो गया, आईजीसीआरए का हो गया, जितने भी स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड की पोस्ट होती हैं उन सब का सिलेबस सेम होता है, ठीक है। जितनी भी स्टिपेंडरी ट्रे, ट्रेनिंग कैटेगरी सेकेंड होता है वो क्या होता है, सभी की जो पेपर होता है वो सेम होता है, क्योंकि सबका सिलेबस देख सकते हैं, सबको यहाँ पे 60 मिनट मिलता है, चाहे वो एनएफसी का पेपर हो, चाहे वो आईजीसीआरए का हो, चाहे वो NPCIL का हो, चाहे वो वीईसीसी का हो, कोई भी स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड का पेपर होता है तो वो उन सब का पैटर्न सेम होता है कि 60 घंटे में 150 अंक का मार्क होता है। देखिए सिलेबस सेम होता है कि मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चन, साइंस से 20 क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन इन सभी पेपरों में पूछी जाती हैं। तो आज के हम इस वीडियो में सिर्फ पार्ट वन करने वाले हैं जो कि मैथमेटिक्स से होगा, 20 क्वेश्चन, ठीक है। वीडियो लंबा ना हो इस वजह से सिर्फ हम इस वीडियो में मैथमेटिक्स करेंगे, बाकी आपको साइंस और जनरल अवेयरनेस की वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप अपनी वीडियो को देख सकते हैं। और यहाँ ध्यान देना है कि यहाँ NPCIL की 18, NPCIL की 18 प्रैक्टिस सेट है, प्रीवियस ईयर के Question Paper है, तो आप इसको डाउनलोड करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा 18 प्रैक्टिस सेट का। तो चलिए यहाँ से आप लोग स्टार्ट करते हैं मैथमेटिक्स से। तो देखिए जो पहला पार्ट से आपका 20 क्वेश्चन आएगा मैथमेटिक्स से, जो कि आपको यहाँ पे करने होते हैं। क्वेश्चन का लेवल देख लीजिएगा, क्वेश्चन का लेवल कैसे पूछता है। सबसे पहले दिया है कि identify the prime number. Identify the prime number यानी कि अभाज्य संख्या पहचानिए। तो देखिए अभाज्य संख्या पहचानने के लिए सबसे अच्छा मेथड है कि जो संख्या दिया है उसमें प्लस वन करिए और माइनस वन करिए। तो प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बानवे हो जाएगा। यदि एक सौ इक्यानवे है तो यदि हम एक सौ इक्यानवे में माइनस वन कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ नब्बे होगा। अब दोनों में ध्यान देना है, दोनों को छः से डिवाइड करेंगे। अगर दोनों में से कोई भी एक पार्ट्स छः से डिवाइड हो जा रहा है तो वो क्या होगा, प्राइम नंबर होगा। ये ध्यान रखिएगा, मैं सब पे चेक करूंगा, सभी ऑप्शन पे तही बता रहा हूँ। और आपको जितने भी अभाज्य संख्या है ये रूल फॉलो होगा, सिर्फ दो और तीन को छोड़ दिया जाए तो। चलिए तो यहाँ पे देखिए छः से कट रहा है क्या, छः से ये कट रहा है क्या, छतली अठारह और छः दूनी बारह, कोई एक पार्ट कट गया, यानी कि ये एक सौ इक्यानवे क्या है, प्राइम नंबर है। चलिए दूसरा ऑप्शन भी यहाँ चेक कर लेते हैं, एक सौ संतानवे। तो मैं क्या किया कहा हूँ, प्लस वन करिए और माइनस वन करिए। तो एक सौ संतानवे में प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अंठानवे।
और माइनस वन करेंगे एक सौ संतानवे में तो माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ छियानवे। और दोनों को छः से डिवाइड करिए, दोनों में से कोई भी एक पार्ट छः से डिवाइड है तो वो क्या है, प्राइम नंबर है। चलिए कटाते हैं, छतली अठारह और छतली अठारह, यानी कि कट जा रहा है एक सौ अंठानवे छः से, तो यानी कि क्या है, बी पार्ट, यानी कि एक सौ संतानवे भी क्या है यहाँ पे प्राइम नंबर है। तो ए पार्ट भी हो गया, बी पार्ट भी हो गया, और ऑप्शन में आल सभी दिया है तो यानी कि सी भी होगा, क्योंकि दो पार्ट हो गए तो ऑलरेडी तीसरा होना है, क्योंकि यहाँ पे डी ऑप्शन दिया है। चलिए इसको भी चेक करते हैं। एक सौ निन्यानवे में क्या करिए, प्लस वन करिए और माइनस वन करिए, तो प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा, और यही एक सौ निन्यानवे माइनस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अंठानवे। दोनों को छः से डिवाइड करिए, देखिए छः से ये वाला पार्ट डिवाइड हो जाएगा, अभी किया है हमने, देखिए छतली अठारह छतली अठारह, तो क्या है, ये भी प्राइम नंबर है। तो ये प्राइम नंबर चेक करने का मेथड होता है। क्या करिए, कोई भी नंबर हो उसमें एक बार प्लस वन करिए और एक बार माइनस वन करिए उस संख्या में, और छः से डिवाइड करिए। यदि छः से डिवाइड हो रहा है तो वो क्या है, प्राइम नंबर है। आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर के क्वेश्चन पे। दूसरा नंबर का क्वेश्चन दिया है, what is the average of the number zero zero four ten five and five. ठीक है, इसका एवरेज बताना है। तो देखिए औसत कैसे निकाला जाता है, एवरेज कैसे निकाला जाता है, जितनी भी संख्या है दिया गया है उनका योग कर दीजिए और जितना संख्या है उससे डिवाइड कर देते हैं तो हमारा एवरेज निकल कर आ जाता है। चलिए इसको ऐड करते हैं, जीरो में जीरो प्लस करिए, जीरो ही होगा, चार दस चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, और संख्याएं कितनी है तो दो दो चार दो छः संख्या है, तो बटा छः करिए। अब छः में चौबीस कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, थर्ड नंबर दिया है, if x equal to zero then mod x equal to क्या होगा। तो x equal to zero है तो मॉड x भी करेंगे तो उसकी वैल्यू कितना होएगी, जीरो ही होगा। सी पार्ट यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, to the power zero, to the power zero equal to क्या होता है, देखिए संख्या कोई भी हो उसके पावर जीरो लग जाता है तो उसका वैल्यू एक होता है, यानी कि ए पार्ट यहाँ पे सही हो जाएगा, ए पार्ट सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, find the two roots of equation. ठीक है, टू रूट्स ऑफ इक्वेशन बताना है। आपके पास समीकरण दिया हुआ है x square plus seven x plus twelve equal to zero, इसके समीकरण के दो मूल बताना है। कैसे करेंगे, तो देखिए एक्स स्क्वायर प्लस बारह को एक बार बारह एक बारह, तो क्या हो जाएगा, ऐसा ऐड करके सेवन एक्स बन जाए तो three x plus four x plus twelve बन जाएगा। अब देखिए इस इन दोनों में क्या कॉमन हो जाएगा, एक्स कॉमन हो जाएगा, तो एक्स कॉमन लीजिए तो एक्स प्लस थ्री बन जाएगा।
और इधर देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है, प्लस फोर कॉमन है, तो प्लस फोर कॉमन लेंगे तो क्या बन जाएगा, एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पे ध्यान देना है x plus three x plus three दोनों में कॉमन है, बाहर ले लीजिए, एक्स प्लस थ्री कॉमन लिए तो बचा क्या, एक्स प्लस फोर बचा। अब देखिए x plus three equal to zero लेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगा minus three. X equal to four लेंगे, x plus four equal to zero तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा। यानी कि माइनस थ्री एक्स की वैल्यू क्या होगा, एक एक्स की वैल्यू माइनस थ्री होगा या माइनस फोर होगा। तो चलिए ऑप्शन में कहाँ दिया है, माइनस थ्री और माइनस फोर, बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर का देखिए, विच ऑप्शन इज करेक्ट, कौन सा विकल्प सही है। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये। यहाँ पे ध्यान देंगे ग्रेटर देन का चिन्ह लगा है तो बताइए चार सौ छप्पन ज़्यादा है या चार सौ पैंसठ, तो ये गलत दे दिया है क्योंकि बड़ा छप चार सौ छप्पन को दिखाया है। यहाँ पे देखिए चार सौ छिहत्तर बड़ा है चार सौ सड़सठ से, तो ये सही है। चार सौ छिहत्तर क्या होता है, सड़सठ से बड़ा है, तो यही पार्ट आपका सही हो जाएगा। बाकी चार सौ तीन बड़ा दिखाया है चार सौ तीस से, तो ये गलत है। चार सौ संतावन बड़ा दिखा है चार सौ पचहत्तर से, तो ये भी गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए दिया है फाइव इंटू ब्रैकेट में माइनस टू माइनस ब्रैकेट में eight minus twelve plus sixteen divide by bracket में माइनस एट इक्वल टू कितना होगा। तो सिंपल क्वेश्चन है, सबसे पहले इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा। उसके बाद माइनस ऑलरेडी दिया है और आठ बारह में से आठ जाएगा चार, माइनस माइनस प्लस चार हो जाएगा। और यहाँ पे प्लस सिक्सटीन ऑलरेडी दिया है और डिवाइड है माइनस एट से, तो ये इतना हो जाएगा आपसे आठ दूनी सोलह, तो दो जो होगा माइनस में हो जाएगा। तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस दस प्लस चार माइनस दो। अब इसको करिए तो देखिए माइनस दस और माइनस दो कितना हो जाएगा, माइनस बारह प्लस चार। अब बारह में से चार जाएगा आठ हो जाएगा, लेकिन किसमें रहेगा, माइनस में रहेगा, तो माइनस आठ यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा पार्ट हो जाएगा, डी पार्ट सही हो जाएगा। यानी कि इसको सॉल्व करेंगे तो कौन सा आंसर सही है, डी पार्ट्स। अगला क्वेश्चन देखिए आठ नंबर, एक बार फिर से मैं बोल रहा हूं दोस्तों, एनएफसी की तैयारी कर रहे हैं, यदि स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड हो या वर्क असिस्टेंट हो या हॉस्पिटल वर्क असिस्टेंट हो, तो ये सिलेबस आपका सेम रहता है, चाहे NPCIL का पेपर हो, IGCRA का पेपर हो या एनएफसी का पेपर हो या बार्क का पेपर हो या VECC का पेपर हो, सबका पैटर्न सेम रहता है Preliminary Test का। तो चलिए आगे का क्वेश्चन देखिए, आठ नंबर दिया है x cube equal to three four three, then find the value of x. X cube equal to तीन सौ तैंतालीस, फिर एक्स का मान ज्ञात करिए। तो कुछ नहीं करना है, सबसे पहले जो तीन सौ तैंतालीस है इसको गुणनखंड करिए, तो क्या गुणनखंड होगा, सात गुणे सात गुणे सात। किसकी वैल्यू है, एक्स क्यू की वैल्यू है। तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, under root seven into seven into seven. ये अंडर रूट नहीं, ये देखें थ्री हो जाएगा। तो अब इसका घनमूल निकालेंगे तो घनमूल x इक्वल टू क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा घनमूल, ठीक है। तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या आ जाएगा, seven, correct answer D parts हो जाएगा ना, डी पार्ट्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नाइन नंबर दिया है, under root hundred plus under root forty nine. तो हंड्रेड किसका होता है, अंडर रूट टेन का, प्लस फोर्टी नाइन किसका अंडर रूट होता है, तो सेवन का। तो दस और सात कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। और सत्रह का जो हम लोग निकालते हैं ये किसका वैल्यू होता है, सत्रह का, तो ये दो सौ नवासी हो जाएगा। अगर सत्रह का हम लोग स्क्वायर करें तो दो सौ नवासी हो जाएगा, जिसका करेक्ट अंडर रूट दो सौ नवासी हमारा यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा, ए पार्ट्स। अगला क्वेश्चन टेंथ नंबर का देखिए। टेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है nine three five four two one into six two five. तो इंटू करना है, गुणा करना है, बिल्कुल इजी है, आप लोग कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे करेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ, टेंथ का बी पार्ट से यहाँ पे सही है, क्योंकि कैलकुलेशन करेंगे तो समय ज़्यादा लगेगा और मल्टीप्लिकेशन आपको आता ही होगा, क्योंकि हम बचपन से ही इसे पढ़ते आ रहे हैं, बिल्कुल ईजी है। यदि आप नहीं कर पाएंगे तो बोलिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, मैं अलग से ही सिर्फ मल्टीप्लिकेशन आपको सिखा दूंगा। अगला देखिए, largest four digit number divisible by divisible by eighty eight. बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। अट्ठासी से विभाज्य चार अंकों की अधिकतम संख्या यहाँ पे बताना है, अधिकतम संख्या क्या होगा। तो देखिए जब भी डिविजिबिलिटी रूल चेक किया जाता है तो सबसे पहले जो फॉर्म दिया है ये किसके फॉर्म में है, इलेवन इंटू एट के फॉर्म में है, तभी तो ग्यारह आठ अट्ठासी होता है, तो ग्यारह आठ अट्ठासी होता है। अब यहाँ ध्यान देंगे आठ जो है इसको गुणनखंड दो गुणे दो गुणे दो के रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले चेक करेंगे दो से कौन विभाज्य है, तो दो से ये भी विभाज्य है, दो से ये भी विभाज्य है, दो से ये भी विभाज्य है, सिर्फ एक पार्ट बी जो है ये नहीं होगा, तो ये ऑप्शन बी निकल गया ऐसे ही। अब हम ग्यारह की डिविजिबिलिटी रूल याद करेंगे। याद करिए इसमें सम संख्याओं का योग और विषम संख्याओं का योग का डिफरेंट जीरो के बराबर होता है या ग्यारह के बराबर होता है, वही हमारा क्या होता है, ग्यारह से डिविजिबल होता है, यानी कि ग्यारह से ग्यारह से विभाज्य होता है। तो चलिए यहाँ पे चेक करते हैं, नौ हज़ार नौ सौ चौवालीस में नौ पहले विषम संख्या जोड़िए फिर सम संख्या जोड़िए, तो विषम स्थान पे जो है नौ और चार, तो कितना हो जाएगा, नौ चार तेरह हो जाएगा। फिर सम संख्या पे भी नौ और चार है, इनको जोड़ेंगे और इनका डिफरेंट भी निकालेंगे तो जीरो हो जाएगा, यानी कि ये क्या है, ग्यारह से डिविजिबल है। ए पार्ट क्या है, ग्यारह से डिविजिबल है। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ए पार्ट भी डिविजिबल है, ये तो निकल ही गया। अब इसको देखिए, विषम संख्या आठ और आठ, आठ आठ सोलह, सम संख्या आठ और आठ सोलह, तो सोलह में से सोलह जाएगा, ये भी जीरो, यानी कि ये भी क्या है, अट्ठासी से डिविजिबल है। ए भी डिविजिबल है, सी भी डिविजिबल है। चलिए मैं यहाँ पे ए भी डिविजिबल है, सी भी डिविजिबल है, ये नहीं है। अब अगला देखिए, विषम संख्या का योग नौ प्लस पाँच कितना हो जाएगा, नौ प्लस पाँच चौदह। सम संख्याओं का योग आठ और छः, चौदह हो जाएगा और इनका डिफरेंट भी जीरो हो जाएगा। अब यहाँ देखिए सी पार्ट भी आपका अट्ठासी से डिविजिबल होगा। देखिए ए पार्ट भी डिविजिबल है, बी नहीं है, सी है, डी है। अब यहाँ पे पूछा है चार अंकों की अधिकतम संख्या, तो ये ए होगा या सी होगा या डी होगा, लेकिन अधिकतम संख्या पूछा है चार अंक का, तो देखिए सबसे बड़ा इसमें कौन है, तो सबसे बड़ा निन्यानवे सौ चौवालीस है, ठीक है। तो ए पार्ट ही हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बारह नंबर का दिया है, फाइंड मिसिंग नंबर, गायब संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए एक का क्यू है, ये दो का क्यू है, ये तीन का क्यू है, ये चार का क्यू है, ये पाँच का क्यू है, तो छः का क्यू करेंगे तो क्या आंसर आएगा, छः का क्यू कर लीजिए, छः छः के छत्तीस, फिर छः से छः छः के छत्तीस, छत्तीस अठारह तीन इक्कीस, दो सौ सोलह आंसर सी पार्ट्स में सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थोड़ा ध्यानपूर्वक देखेंगे, बिल्कुल यहाँ पे कंसंट्रेट हो जाइए क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ही आप छोड़कर एग्जाम में आते हैं। दिया है तेरह नंबर का question, under root one point five six two five, ठीक है, इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले अंडर रूट में जो दिया है उसको अंडर रूट में one five six two five, कितने अंक इधर चला गया, तो दशमलव के बाद दसवां, सौवां, हजारवां, दस हजार भाग, दस हजार भाग क्या हो गया है, खिसक गया है, तो दस हजार लिख दीजिए। अब देखिए ऊपर वाले पार्ट्स को ध्यान देंगे, तेरह नंबर में ऊपर वाले पार्ट्स को क्या करेंगे, पाँच गुणे पाँच के फॉर्म में लिख देंगे, तो क्या होगा, पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस को, पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस को जब हम लोग लिखेंगे तो कुछ इस प्रकार लिखाएगा, कितनी बार पाँच आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः बार आएगा, ठीक है। पाँच गुणे पाँच पच्चीस, पाँच गुणे पाँच, फिर पाँच गुणे पाँच, ये आएगा, छः बार आएगा पाँच, दो दो चार दो छः, ठीक है। और बटा में दस हज़ार को हम क्या लिख सकते हैं, सौ गुणे सौ लिख सकते हैं, अंडर रूट में है तो दो पेयर को हम लोग क्या कर लेते हैं, दो पेयर को बाहर निकालते हैं, तो एक बार, दो बार और तीन बार, यानी कि तीन पाँच बाहर आ जाएगा, और बटा में ये भी दो पेयर बना रहे तो एक सौ भी बाहर आ जाएगा, तो क्या होगा, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटा में सौ हो जाएगा। तो इसको जब हम लोग दशमलव पार्ट्स में लिखेंगे तो दसवां सौवां यानी कि one point two five correct answer हो जाएगा। One point two five correct answer किस में है, ऑप्शन में, तो ऑप्शन में ए पार्ट्स में यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए चौदह नंबर, चौदह नंबर भी यहाँ पे कंसंट्रेट, हाई कंसंट्रेशन चाहिए। चौदह नंबर को ध्यानपूर्वक देखिए, बिल्कुल हाई कंसंट्रेट होकर मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। देखिए दिया है if p the power x equal to q the power y equal to r the power z and q upon p equal to r upon q, then two z upon x z की वैल्यू आपको बताना है। चलिए इसको ध्यान दीजिएगा।
देखिए जो भी यहाँ पे दिया था p the power x equal to q the power y equal to r the power z, ये मान लीजिए किसके बराबर है, k के बराबर है। तो यहाँ पे p की वैल्यू क्या आ जाएगा, k the power one upon x, q के पावर q के power y equal to k ले लेंगे तो k का q का वैल्यू क्या आ जाएगा, k के पावर वन अपान वाई। ऐसे ही r अपा r के power z equal to k ले लिया तो r का वैल्यू क्या आ जाएगा, k के पावर वन अपान जेड, क्योंकि z इज पावर में है तो इधर जाके वन अपान में हो जाता है, ये ध्यान रखिएगा। अब आगे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दिया हुआ है q upon p equal to r upon q, तो मान रखने पर इसमें इसमें मान रख दीजिए। तो सबसे पहले क्या करिए, q से q में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो q square into P R हो जाएगा। अब यहाँ पे वैल्यू रख देना है, वैल्यू पुटअप कर दीजिए, क्यू स्क्वायर यानी क्यू का वैल्यू क्या आया है, क्यू का value k the power one upon y है, तो रख दिया k the power k the power one upon y, ठीक है। और क्यू का स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए पी और आर है, तो पी की वैल्यू क्या है, के दी पावर एक्स, तो k the power x into r, तो आर की वैल्यू कितना है, k the power one upon z. अब देखिए यहाँ पे आधार दोनों का क्या है, सेम है, तो हम आधार को क्या करेंगे, हटा देंगे और पावर ले लेंगे, तो के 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 सब कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, two upon y equal to one upon x plus one upon z, ये बचेगा। अब आगे क्या करना है, दोनों का क्या करिए, एलसीएम लीजिए, तो ये क्या हो जाएगा इसमें और इसमें, तो एलसीएम लेने z plus x upon x z हो जाएगा और टू अपान वाई ऐसे ही बना रहेगा। अब यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए टू एक्स जेड से और वाई जेड एक्स से, तो दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो two x y z sorry two x z equal to y को cross multiply y into x z हो जाएगा। अब यहाँ पे जो प्रूव करना है, टू जेड इधर ही रहने दीजिए और एक्स प्लस जेड इधर आएगा तो डिवाइड बन जाएगा, तो two z upon x upon z इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, तो वाई अपान इधर एक्स आ जाएगा तो एक्स, तो two z upon x plus z की वैल्यू कितना आ जाएगा, वाई अपान एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आ रहा है हमारा, y upon x correct answer हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन देखिए पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन दिया है one upon four, one upon four bracket में पावर जो है माइनस टू है, तो क्या हो जाएगा, देखिए कोई भी पावर जैसे मान लीजिए टू के पावर माइनस टू है तो इसका मतलब क्या आता है, वन अपान टू स्क्वायर लिख सकते हैं इसको। ऐसे ही यहाँ पे भी ध्यान देना है। अब यहाँ पे वन अपान फोर की पावर माइनस टू है तो ये क्या लिख सकते हैं, वन के पावर वन अपान फोर का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। और ये क्या हो जाएगा, वन अपान वन का स्क्वायर कर दीजिए तो वन का स्क्वायर वन ही रहेगा और फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे बटे के नीचे बटा रहता है तो ये कहाँ चला जाता है, ऊपर चला जाता है, तो सिक्सटीन बाई वन हो जाएगा, यानी कि सिक्सटीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Sixteen option correct answer D हो जाएगा। अगला question tenth number sixteen number का देखिए, दिया है find largest number. Largest number बताना है three upon five, two upon three, one upon four और फोर अपान सेवन। तो यहाँ ध्यान दीजिए, इसको कुछ नहीं करिए, थ्री अपान फाइव दिया है ना, इसको इंटू हंड्रेड, सब में हंड्रेड हंड्रेड कर दीजिए तो आपको वैल्यू क्या आ जाएगा, जैसे थ्री बाई फाइव है, इसको हंड्रेड करेंगे तो कितना वैल्यू आ जाएगा, तो इसका वैल्यू जो आ जाएगा पाँच बीस साठ पर साठ आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगला दिया है टू अपान थ्री, तो कुछ नहीं करिए, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसका जो वैल्यू आएगा तो ये sixty six point six six आएगा, ठीक है। और अगला वन अपान फोर दिया है, वन अपान फोर, तो one upon four into hundred करेंगे तो क्या आंसर आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। ऐसे ही फोर अपान सेवन है, इंटू हंड्रेड करेंगे तो कितनी वैल्यू आ जाएगा, तो इसका जो वैल्यू आएगा चौदह चौके छप्पन संतावन दशमलव कुछ आएगा। अब इसमें ध्यान देना है साठ बड़ा है या छाछठ बड़ा है या पच्चीस बड़ा है या संतावन बड़ा है, तो ऑफकोर्स sixty six point six six बड़ा है और ये किसकी वैल्यू है, टू अपान थ्री का, किसका वैल्यू है, टू अपान थ्री का। तो करेक्ट इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी पार्ट्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर का, बिल्कुल ये क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नहीं है, ये फार्मूला ही है, आपको पता है ना। वन यहाँ पे बताना है cosec square theta minus cot square theta equal to कितना होता है, तो आपको पता है one plus cot square theta equal to क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा होता है। क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा होता है। तो कुछ नहीं करना है, इधर प्लस काट थीटा है, ये दूसरे तरफ जाएगा तो माइनस बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा, तो कोसेक स्क्वायर थीटा है वैसे ही रहेगा, कोसेक स्क्वायर थीटा इधर जैसा है इक्वल टू के, और ये कॉट इसके इधर आएगा तो माइनस बन जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा, और इक्वल टू इधर कॉट उधर चला गया तो सिर्फ वन बचा तो वन, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, cosec square theta minus cot square theta equal to क्या हो जाएगा वन, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए अठारह नंबर, ये भी बिल्कुल इजी क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन जो दिया है A plus B equal to five and A minus B equal to under root seventeen, then A B, A B की वैल्यू प्राप्त करना है। यदि A plus B equal to five है और A minus B equal to under root seventeen है, तब A into B equal to होगा कितना होगा, तो चलिए इसको करने के लिए सबसे पहले आपको ए प्लस बी की वैल्यू दिया है फाइव दिया हुआ है, इसको नोट कर लीजिए, और ए माइनस बी की वैल्यू आपको दिया है अंडर रूट सेवनटीन। अब कुछ नहीं करना है, बस इसको प्लस कर दीजिए, तो ए ए कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, इक्वल टू फाइव plus under root seventeen. तो ए की वैल्यू यहाँ पे निकल कर आएगा five plus under root seventeen upon, इधर टू मल्टीप्लाई है तो इधर आके डिवाइड बन जाएगा। तो ए की वैल्यू कितना आ गया, ए की वैल्यू आ गया a equal to five plus under root seventeen upon two. चलिए इसको नोट कर लेते हैं इतना। ए की वैल्यू क्या आ गया, a equal to five plus under root seventeen upon two. अब ए माइनस बी ऑलरेडी दिया है, a minus b equal to five, तो ए की जगह पे यहाँ वैल्यू इसका रख दीजिए। तो ए की जगह पे इसका वैल्यू रखेंगे तो बी का वैल्यू आ जाएगा। तो चलिए इसको भी निकाल लेते हैं। तो करते हैं ए को निकाल कर, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है ना ए माइनस, सॉरी थोड़ा पीडीएफ को नीचे कर रहे हैं, a plus b equal to five दिया हुआ है। तो कुछ नहीं, ए का मान रखते हैं, ए का वैल्यू कितना आया था five plus under root seventeen upon two आया था, और प्लस बी ऑलरेडी दिया है किसके बराबर, फाइव के बराबर दिया है। तो बी की वैल्यू यहाँ से आ जाएगा कितना, तो बी की वैल्यू आ जाएगा फाइव, और ये पूरा उधर ले जाइए, बी को ऐसे ही रहने दीजिए इक्वल टू के, तो उधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा five under root seventeen by two, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे दो पाँच दस और दस में से ये पाँच गया, दस में से पाँच जाएगा, पाँच minus under root seventeen by two. तो देखिए दोनों की वैल्यू आ गया, ए की वैल्यू यहाँ पे निकल कर आ गया, ए की वैल्यू आ गया है five plus under root seventeen by two, B की वैल्यू आ गया है five minus under root seventeen by two, B की वैल्यू आ गया। अब क्या करना है, ए इंटू बी निकालना है ना, तो ए इंटू बी निकालेंगे तो कुछ नहीं करना है, दोनों को क्या हो जाएगा, देखिए एक तरफ ए प्लस बी है, एक तरफ ए माइनस बी है, दोनों मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, ये बनेगा a square minus b square, तो पाँच का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस, और माइनस अंडर रूट सेवेंटी का स्क्वायर बनेगा तो क्या बनेगा सत्रह हो जाएगा, और बटा में दो दूनी की चार हो जाएगा। अब देखिए पच्चीस में से सत्रह जाएगा कितना हो जाएगा आठ, और बटा में चार इक्वल टू दो, यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन में दो कौन सा है, ए है, ए में दो है तो दो यहाँ पे सही हो जाएगा, ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन नाइनटीन नंबर बिल्कुल इजी क्वेश्चन है गाइस। देखिए एक बार मैं फिर से कह दूं, N F C, N P C I L, I G C R A, BARC, V E C C जितने भी स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड के पेपर होते हैं सेम होते हैं। सिलेबस मैंने आपको ऑलरेडी शुरू में ही दिखा दिया था कि मैथमेटिक्स से बीस क्वेश्चन आते हैं, साइंस से बीस क्वेश्चन आते हैं और जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन आते हैं। तो आपकी एग्जाम का लेवल होगा जो सेम रहेगा बिल्कुल इसी के। और ये यहाँ पे मैं आप लोगों को एन पी सी I L के 18 Previous Year Question Paper को लेकर आया हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा।
ठीक है, चलिए 19 नंबर का क्वेश्चन देखिए। In a right angle triangle two sides are 3 centimetre and 4 centimetre, find the length of hypotenuse in centimetre. यहाँ पे दिया हुआ है कि एक समकोण त्रिभुज में दो भुजाएं 3 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर में कर्ण की लंबाई बताएं। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, चलिए यहाँ पे करते हैं। सबसे पहले आपको क्या बनाना होगा, एक समकोण त्रिभुज बनाना होगा। इसमें एक दिया हुआ है भुजा 3 सेंटीमीटर है और दूसरा 4 सेंटीमीटर है, तो आपको यही कर्ण बताना है, ये वाली लंबाई। तो कुछ नहीं होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है। तो कर्ण इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट लंब का स्क्वायर, लंब यहाँ पे कितना है 3 है, 3 का स्क्वायर 9 प्लस आधार का स्क्वायर, आधार कितना है 4 है, तो 4 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 16। तो कर्ण बराबर अंडर रूट 25 हो जाएगा, तो के इक्वल टू 5 हो जाएगा। तो यहाँ कर्ण कितना निकल कर आया 5, यानी कि ये कर्ण कितना होता है 5। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कौन से ऑप्शन में, सी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन दिया है साइन पाई, साइन पाई लिखिए या साइन पाई लिखिए या साइन 180 अंश लिखिए। अब sine pi equal to sine 180 अंश, और 180 अंश माइनस जीरो करिए या प्लस जीरो करिए। माइनस जीरो करेंगे तो द्वितीय चतुर्थांश में रहेगा, और द्वितीय चतुर्थांश में साइन क्या होता है, पॉजिटिव रहता है। तो साइन 180 प्लस माइनस जीरो करिए, 180 माइनस जीरो तो भी सेम रहेगा, वैल्यू कोई चेंज नहीं होगा, तो साइन जीरो हो जाएगा, और साइन जीरो की वैल्यू कितना होता है, जीरो अंश होता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, 20 का बी पार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने मैथमेटिक्स के आपके 20 क्वेश्चन सिलेबस की अकॉर्डिंग मैंने करवाया। अगला जो विज्ञान का क्वेश्चन आता है ये भी 20 क्वेश्चन आता है। देखिए 21 से स्टार्ट हुआ है ना, 21 से साइंस आपका स्टार्ट हुआ है और चलेगा आपका 40 क्वेश्चन तक सिर्फ साइंस, 40 तक साइंस चला। उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस 10 क्वेश्चन जो कि आपके एनएफसी में भी सेम सिलेबस रहते हैं, NPCIL का, IGCRA का, ठीक है, स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड का। तो जितने लोग भी स्टिपेंडरी कैटेगरी सेकेंड के लिए तैयारी कर रहे होंगे या वर्क असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं या आप हॉस्पिटल वर्क असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं, सबका सिलेबस सेम होता है। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और साइंस का भी जो वीडियो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप तैयारी कर सकते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। मैं आपको 18 प्लस यहाँ पे आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराऊंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि यहाँ से आने वाली सभी जॉब की नोटिफिकेशन और आपकी तैयारी अच्छी से हो पाए, सबकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.